Hello student, welcome to my channel crack school exam. Dear student, इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को सोल्व करते हैं जो mensuration चैप्टर से लिया गया है और यह एक्सरसाइज 11.4 से क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन को रीड कीजिए। Diameter of a cylinder A is a 7 centimetre and the height is a 14 centimetre. Diameter of cylinder B is a 40 centimeter and height is a 7 centimeter. Without doing any calculations, can you suggest whose volume is greater? Verify it by the finding the volume of the both the cylinders. Check whether the cylinder with a greater volume and also has greater surface area. ठीक है, ये देखिए दो आपका सिलेंडर दिया हुआ है जिसका Diameter और हाइट दिया हुआ है। ठीक है, आपको विदाउट कैलकुलेशन बताना है कि ये दोनों सिलेंडर का किसका ज़्यादा वॉल्यूम होगा, किसका वॉल्यूम ग्रेटर होगा। ठीक है, ये आपका सिलेंडर ए है और यह सिलेंडर कौन है, बी है। ये सिलेंडर ए है और बी है। आपको विदाउट कैलकुलेशन आपको बताना है किसका वॉल्यूम ज़्यादा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको ये दिख रहा है इसका रेडियस क्या है, इसका Diameter सेवन सेंटीमीटर, तो रेडियस हो जाएगा सेवन बाई टू, और इसका Diameter फोर्टी सेंटीमीटर, तो इसका रेडियस कितना हो, सेवन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ देख रहे हैं कि रेडियस क्या हो रहा है, डबल हो रहा है, बट हाइट क्या हो रहा है, हाइट हो रहा है हाफ। ठीक है, तो हाइट हाफ हो रही है और रेडियस डबल हो रहा है। तो लेकिन फार्मूला में हम जानते हैं कि वॉल्यूम में क्या होती है, वॉल्यूम में आपको पता है कि volume equal to pi R square H होता है। तो ये जो रेडियस होता है स्क्वायर में चलता है। ठीक है, तो स्क्वायर में चलेगा, डैट मीन्स रेडियस अगर बढ़ेगा, ठीक है, डबल होगा और हाइट अगर हाफ हो रही है तो एक्चुअली है, श्योरली है कि आपका सिलेंडर बी का वॉल्यूम ज़्यादा होगा। ठीक है, सिलेंडर बी का क्या होगा, वॉल्यूम ज़्यादा होगा। तो आप एज्यूम कर लिए विदाउट कैलकुलेशन का, तो यहाँ से लिख सकते हैं assume as, assume as cylinder B has, B has मोर वॉल्यूम, क्या हो गया, मोर वॉल्यूम, ठीक है। सिलेंडर बी आपका ज़्यादा वॉल्यूम रख रहा है, ठीक है। चलिए अब कहता है कि verify it by finding the volume. अब हमें क्या करना है, इसको वेरीफाई करना है कि आपने जो सजेस्ट किया कि सिलेंडर बी का वॉल्यूम ज़्यादा है, तो आप कैलकुलेशन करके बताइए कि क्या आपका सजेशन सही है, ठीक है। तो आइए हम लोग कैलकुलेशन कर लेते हैं, तो दोनों का हम लोग क्या वॉल्यूम निकाल लेते हैं, ठीक है। तो सिलेंडर ए, ठीक है, सिलेंडर ए के लिए सबसे पहले आप क्या डायमेंशन लिख लीजिए। तो सिलेंडर ए के लिए रेडियस कितना हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा सेवन बाई टू, ठीक है, सेंटीमीटर। और हाइट कितना हो जाएगा, हाइट हो जाएगा सिंपल फोर्टी सेंटीमीटर, ओके। चलिए तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होती है, वॉल्यूम, ठीक है, volume is equal to pi R square H होता है फॉर्मूला। पाई का वैल्यू दे दीजिए twenty two by seven into radius का स्क्वायर है तो सेवन बाई टू और सेवन बाई टू, समझ रहे हैं, इंटू हाइट का वैल्यू पुट कर दीजिए फोर्टीन, ठीक है। सेवन से सेवन कट गया और टू से ट्वेंटी टू इलेवन टाइम कटा, ठीक है, और टू से सेवन टाइम कटा, सेवन सेवन फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन में इलेवन से इंटू कर लो तो कितना हो जाएगा, फोर्टी नाइन में इलेवन से इंटू करोगे तो फोर्टी नाइन और फोर्टी नाइन कितना हो गया, nine three five, five hundred thirty nine centimetre cube आ गया, ठीक है, सेंटीमीटर क्यू आ गया। चलिए अब निकालते हैं सिलेंडर बी के लिए। तो सिलेंडर बी के केज में रेडियस कितना दिया हुआ है, radius R equal to forty by two, ठीक है, कट के कितना आ गया सेवन सेंटीमीटर। ये Diameter दिया हुआ था तो इसको हम हाफ कर दिया तो रेडियस निकल गया, ठीक है। और बताइए हाइट कितना, हाइट को इससे सिंबल से दिखाएंगे, ये हो गया सेवन सेंटीमीटर, समझ रहे हैं। चलिए तो इसका भी निकाल दीजिए, volume of cylinder B equal to, इसका भी फॉर्मूला वही होगा पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई का value twenty two by seven दे दिया इंटू आर स्क्वायर, आर का वैल्यू कितना है seven into seven into H कितना सेवन है, ठीक है, वैल्यू हमने पुट कर दिए। चलिए सेवन से सेवन कट गया, ठीक है। अब इसको हम लोग फोर्टी नाइन से ट्वेंटी टू में इंटू कर लेंगे तो कितना आएगा, देखिए टेन सेवन एट कितना आ गया, ten seven eight centimetre cube, ठीक है। तो देखिए सिलेंडर बी का volume ज़्यादा आया कि नहीं, तो हमारा जो एजम्पशन था, हमने जो सजेस्ट किया वो सही मिला, ठीक है। इसलिए सिलेंडर बी हैज लिख सकते हैं, hence cylinder B has more volume, ठीक है, किससे, देन सिलेंडर ए, ठीक है, समझ रहे हैं, गुड। अब इसी में कहता है और क्या कहता है क्वेश्चन कि check whether the cylinder with greater volume हो गया और also has greater surface area, और ये भी चेक करना है कि क्या सिलेंडर बी का surface area भी ज़्यादा हो रहा है, ग्रेटर हो रहा है। चलिए तो दोनों के केस में निकाल लीजिए, तो लिखेंगे टोटल surface area ऑफ किसका, सिलेंडर ए। तो सिलेंडर ए का टोटल surface area निकाल लेते हैं, कितना होगा, तो फॉर्मूला होता है कितना, टू पाई आर और आर प्लस एच, ये फॉर्मूला होती है। चलिए इसमें वैल्यू पुट कर लीजिए, two into twenty two by seven into R कितना है, देखिए सिलेंडर ए के लिए आर मैंने बताया सेवन बाई टू है, ब्रैकेट कर लीजिए और फिर सेवन बाई टू लिखिए और हाइट कितना दीजिए, हाइट उस है फोर्टीन, ठीक है। तो ये हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर। हम एरिया निकाल रहे हैं तो सेंटीमीटर स्क्वायर यूनिट देंगे, इससे इसे कट गया और टू से टू कट गया, ठीक है। तो यहाँ से फाइनली ट्वेंटी टू आया बाहर में, और इसमें देखिए कितना हो गया, इसको एलसीएम लेके बनाइएगा तो टू हो गया और सेवन प्लस ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है, समझ रहे हैं। चलिए अब क्या हो गया, ये टू से इससे से कट गया इलेवन टाइम में, तो इलेवन इंटू और इसको ऐड करेंगे तो थर्टी फाइव हो गया, तो कितना हो जाएगा थर्टी फाइव में करेंगे तो थर्टी फाइव और थर्टी फाइव, तो थ्री एट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया, समझ गए। चलिए ये हमारा निकल गया सिलेंडर ए का। इस तरह निकालिएगा total surface area of cylinder B, तो टू इंटू पाई का value twenty two by seven into इसके में रेडियस कितना निकाला था सेवन, सेवन दे दीजिए और ब्रैकेट में जो लिखा था कितना हो जाएगा सेवन प्लस हाइट कितना है सेवन, ठीक है, सेवन से सेवन कट गया, ये कितना हो गया फोर्टी फोर इंटू फोर्टीन, ठीक है, तो इंटू कर लीजिएगा तो देखिए कितना आ गया, इंटू करने पे आया सिक्स वन सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इससे क्लियरली हो रही है कि सिलेंडर बी का वॉल्यूम और surface area दोनों क्या है वो ग्रेटर है, ठीक है, ज़्यादा है किससे, सिलेंडर ए से। तो हो गया hence cylinder B has both volume and surface area more than A, ठीक है, सिलेंडर ए से ज़्यादा हुआ वॉल्यूम भी और surface area भी। तो आई होप ये क्वेश्चन को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। और प्लीज़ हमारे चैनल पे नए आए हैं तो बच्चों हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.